नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम unboxing सीरीज का नया वीडियो आपके लिए लेके आए हैं और आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं Dr Trust ब्रांड का home spa facial steamer and vaporiser और इसका मॉडल नंबर है pink nine zero one. So basically ये Steamer कम Vaporiser है। दोस्तों, इसके ख़रीदने के तीन पर्पजेज हैं। पहला तो पर्पज़ है ब्यूटी पर्पज़। इस Steamer का प्रयोग करते हुए आप Face Spa और Hair Spa कर सकते हैं। Face Spa में जैसे आपने पहले स्टेप में आप फेस वॉश से मुंह धो लेंगे, उसके बाद दूसरे स्टेप में आप स्क्रब कर लेंगे, तीसरे स्टेप में आपको steam लेना होता है, चौथे स्टेप में आपको कोई भी फेस मास्क यूज़ करना होता है और पांचवें स्टेप में आपको कोई टोनर यूज़ करना होता है। ऐसे ही आप Hair Spa भी यूज़ कर सकते हैं। पहले शैम्पू से अपने सिर को धो लीजिए, उसके बाद steam ले लीजिए, उसके बाद हेयर मास्क यूज़ कीजिए और उसके बाद शैम्पू कंडीशनर से धो सकते हैं आप। दोस्तों, इसको ख़रीदने का दूसरा पर्पज़ है हेल्थ रीज़न। हेल्थ रीज़न में दोस्तों, अगर आपको सीजनल चेंजेस की वजह से, जैसे गर्मी से सर्दी, अभी अक्टूबर नवंबर का सीज़न है और फिर सर्दी से गर्मी फरवरी मार्च में जब सीज़न चेंज होते हैं तब हमें वायरल fever या जुकाम खांसी की शिकायत हो जाती है। तो उस टाइम पर आप मेडिकल की शॉप से essential oil या फिर कोई कैप्सूल आता है जिसे आप इसके अंदर डाल के और steam लेंगे तो आपकी नाक खुल जाएगी। जैसे विक्स वेपोरब भी डाल सकते हैं आप इसके अंदर। तीसरा रीज़न है दोस्तों, आपके एरिया में अगर प्रदूषण ज़्यादा है, आपको सांस लेने में कठिनाई है, जैसे एनसीआर रीजन में आजकल एयर क्वालिटी इंडेक्स अच्छा नहीं है, सो आपको सांस लेने में कठिनाई होती है, तब आपको अपने फेफड़ों की एक्सरसाइज करना ज़रूरी हो जाता है। वैसे तो आप नॉर्मली अपनी एक्सरसाइज करते रहिए, जैसे पार्क में जाके वॉकिंग जॉगिंग, वो तो बेटर है ही, लेकिन बाय the way आप सीजनल चेंजेस की वजह से कैसे ही मान लो जुकाम खांसी बीमार हो गए, तब आप क्या करेंगे? वॉक करने का तो आपके शरीर में दमखम बचेगा नहीं, तो तब आपको steam लेना चाहिए और एक Respirometer है आता है और Respirometer से सांस लेना चाहिए। सो दोस्तों, अब हम इसको जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। इसके अंदर आपको क्या क्या मिलेगा, ये नीचे वाली मेन Steamer मशीन है और इसके अंदर ये नॉब है, दो सेटिंग होती है इसकी, वन टू, और एलईडी इंडिकेटर है, Dr Trust का ब्रांड है। और ये इसका आपका फेस मास्क है और ये नेसल मास्क है। एक इसके अंदर मेजरिंग कप आता है, इंस्ट्रक्शन मैनुअल है और ये आपके स्किन के रुके हुए छिद्रों को खोलता है और आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, यानी उसको ज़रूरी नमी प्रदान करता है और ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज करता है और रुकी हुई नाक और छाती को खोलने में मदद करता है। Cold या साइनस की प्रॉब्लम में आपके लिए कारगर है। इसेंशियल ऑयल डाल के भी आप अरोमा थेरेपी कर सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों 50 एम एल की कैपेसिटी है और ये 110 से 240 वोल्ट पे काम करता है। वाटर वॉल्यूम यानी आप इसके अंदर 50 एम एल पानी डाल सकते हैं। उसके अंदर आप एक या दो ड्रॉप्स essential oil की या फिर कोई मेडिकेटेड कैप्सूल डाल सकते हैं इसमें, जो पिघलेगा और उसके बाद आप उसकी अरोमा सूंघेंगे तो आपकी नाक खुलेगी। सो दोस्तों अब हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। दोस्तों ये वारंटी एक्सटेंशन कार्ड है, ये इसका इंस्ट्रक्शन मैनुअल है। ये दोस्तों इसका नेसल कप है, नेसल मास्क। ये दोस्तों फेस मास्क, ये दोस्तों फेस मास्क, ये दोस्तों इसका मेन Steamer मशीन। यहाँ पर आपको 50 एम एल पानी डालना है इसके अंदर और उसके बाद आपको इसमें फेस मास्क लगा देना है। कोई कैप्सूल या essential oil भी इसी में डाल देना है और मशीन को स्टार्ट कर देना है। इसकी पावर 130 वाट है और ये 110 से 240 वोल्ट पर काम करता है। 490 ग्राम इसका वेट है और इसकी जो पावर कॉर्ड है, ये जो वायर है, इसकी लेंथ है 1.2 मीटर, सो काफ़ी है।
और आगे इसकी एलईडी इंडिकेटर है और zero one two two settings है। इससे आप अपने steam का रेट कम ज़्यादा कर सकते हैं। और दोस्तों ये साथ में आपको मिला है मेजरिंग कप।
इस पर आपको 20 एम एल, तीस एम एल, चालीस एम एल की मार्किंग दी गई है।
सो, दोस्तों ये है हमारा स्वीट सा Steamer कम Vaporiser. पहले आपको फेस मास्क को इसमें फिट करना पड़ेगा। ये लॉक हो गया है। उसके बाद अगर आपको नाक में Steam लेना है तो आप ये नेसल कप यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको Face Spa करना है तब आप नेसल कप को हटा दीजिए। हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका परचेज लिंक दे देंगे आपको। सेम इसी पर्पज़ के लिए हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट और है, हम उसको अनबॉक्स नहीं करेंगे, वो हमारे पास पहले से ही था, तो हम बस आपको उसके बारे में बता देते हैं। ये है दोस्तों Respirometer. इसमें तीन बॉल होती हैं, वन रेड, येलो, ग्रीन। और ये यहाँ पर हर टावर पे इसने लिखा है 600 सीसी पर सेकंड, 900 सीसी पर सेकंड और 1200 सीसी पर सेकंड। अगर आपको जुकाम खांसी की वजह से या फिर पॉल्यूशन की वजह से सांस लेने में कठिनाई हो रही है तब आपको इससे एक्सरसाइज करनी चाहिए। प्रदूषण की वजह से या फिर जुकाम खांसी की वजह से आपके फेफड़ों की ऑक्सीजन इनहेल करने की क्षमता घट जाती है। ये इसका माउथ पीस है। पहले आप कम्प्लीटली पूरे अच्छे तरीके से सांस को बाहर छोड़ देंगे, उसके बाद माउथ पीस को मुंह में लेके और आप इनहेल करेंगे। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले रेड वाली बॉल उठेगी, फिर येलो वाली और लास्ट में ग्रीन वाली। तो दोस्तों अगर आपको सीजनल चेंज की वजह से जुकाम खांसी fever आ रखा है तो आप Steamer का यूज कीजिए या फिर नेबुलाइज़र का यूज कर लीजिए और साथ में Respirometer का यूज कीजिए। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको हमारे द्वारा की गई unboxing और दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। सो हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए अपने रिलेटिव, फैमिली मेम्बर्स और दोस्तों के साथ। अगर आपको लगता है आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.